नमस्कार, MNS news live में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। महाराष्ट्र राज्य के विधानसभा चुनाव जैसे जैसे नजदीक आ रहे हैं, वैसे वैसे ही महाराष्ट्र राज्य के विधायक अपने अपने विधानसभा क्षेत्र में सक्रिय नजर आ रहे हैं, जिसके चलते राज्य के हर विधानसभा क्षेत्र में छोटे बड़े कार्यक्रम आयोजन भी किए जा रहे हैं। विधायकों की सक्रियता को देखते हुए देश की राजनीति पर सबसे बड़ी चर्चा के माध्यम से राज्य के हर विधानसभा क्षेत्र में जाकर हमारी टीम ने विधायकों के कामों का जायजा लिया है। हमारे प्रोग्राम देश की राजनीति पर सबसे बड़ी चर्चा में हिस्सा लेने के लिए स्क्रीन पर दिखे जा रहे व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज करिए। आइए देखते हैं महाराष्ट्र राज्य के हमारे पूर्व सामाजिक न्याय विभाग के मंत्री रह चुके राजकुमार बडोले, इनके मोरगांव अर्जुनी विधानसभा क्षेत्र की जनता का क्या है कहना।
देश की राजनीति पर सबसे बड़ी चर्चा के प्रोग्राम में आपका स्वागत है। दर्शकों, हम इस वक्त मौजूद है धाबे टेकरी ग्राम, जो कि मोरगांव अर्जुनी विधानसभा क्षेत्र का और साकोली विधानसभा क्षेत्र का अंतिम छोर का गांव है। इस जगह यहाँ से मोरगांव अर्जुनी विधानसभा क्षेत्र की जो सीमा है वो यह अंतिम छोर पर आई हुई है। आज हम जानने का प्रयास करेंगे मोरगांव अर्जुनी विधानसभा के जो विधायक है राजकुमार बडोले, इनका गांव वालों के प्रति किस तरीके का, यानी इन्होंने काम क्या क्या किए हैं और उनका इस गांव में कितनी बार वो आ चुके हैं और कौन कौन सी योजनाओं को उन्होंने इस गांव को दिया है, इस बारे में हम गांव वालों से चर्चा करेंगे। पहला सवाल है मेरा, क्या नाम है आपका?
मुरलीधर रामटेके।
मुरलीधर जी रामटेके, आप बताइए कि मोरगांव अर्जुनी विधानसभा क्षेत्र का 2014 का जो चुनाव हुआ था, जिसमें राजकुमार बडोले जी चुनाव जीत कर आए थे भारतीय जनता पार्टी से, तो उसके बाद इस गांव का क्या क्या विकास हुआ?
कुछ नहीं आया नहीं वो।
तो आपके गांव में आज तक के वो आए नहीं है?
नहीं नहीं नहीं,
अच्छा, अब इस गांव में योजनाएं वगैरह जो गवर्नमेंट की कोई योजना है, जैसा यहाँ सहायता स्वयं रोजगार योजना हो या फिर मनरेगा वगैरह की योजना हो, इस बारे में कोई?
कुछ नहीं, वो आया नहीं तो योजना ऊपर से अगर दिया होगा तो हमारे पास तो कुछ ये नहीं है।
अच्छा, तो वो जब से चुनाव में जीते हैं उसके बाद विधायक बने और मिनिस्टर बने, उसके बाद वो कभी भी नहीं आए इस गांव में?
नहीं नहीं नहीं, कभी नहीं।
अच्छा, क्या नाम है आपका?
मदन जी मिश्रा।
मेशराम जी, भारतीय जनता पार्टी के जो विधायक है राजकुमार बडोले, इनका इस गांव को क्या योगदान रहा?
नहीं, हमको तो कुछ नहीं मिला उसके तरफ से।
अच्छा, तो जैसे कि वो यहाँ सामाजिक न्याय विभाग के मंत्री थे, तो उस दौरान उन्होंने यहाँ के बच्चों को कोई शिक्षा के लिए मदद की हो या किसी प्रकार के यहाँ हॉस्टल्स हो या स्कूल वगैरह को सहायता वगैरह, ऐसा कुछ हुआ है आपके गांव में?
नहीं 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 नहीं।
अभी तक के कुछ नहीं हुआ है आपके गांव में?
नहीं, हमारे तो बच्चे जाते ही नहीं स्कूल में, आए नहीं आए हमको तो मालूम ही नहीं है।
अच्छा, वो जब चुनाव जीते थे उसके बाद वो इस गांव में कितनी दफा आए हैं, आपको कुछ है ऐसा कोई कार्यक्रम?
मगर कुछ नहीं आया। और ये एक बार आया था यहाँ पर।
अच्छा,
हमने उसको प्रश्न विचारा तो कागज़ पर लिख के दिया था, उसका कुछ फ़ायदा नहीं मिला हमको।
हाँ, अच्छा, क्या सवाल था आपका उनसे?
हमारा था काश्तकारी का।
अच्छा, किसानी से लेकर आपका सवाल था, तो उस पर उन्होंने अभी तक के कोई अमल नहीं किया?
हाँ, किसान। हाँ। नहीं नहीं नहीं, कुछ नहीं भेजा।
अच्छा अच्छा, क्या नाम है आपका?
हमने बोला था उसके लिए। हाँ।
कारो बहुत है।
भोते जी सामाजिक न्याय विभाग के मंत्री रह चुके हैं और अभी फिलहाल विधायक हैं राजकुमार बडोले जी, जिनको आपने 2014 के विधानसभा चुनाव में आपने जीता कर लाया हुआ था आपके क्षेत्र से। तो आपको लगता है कि उनके कार्यकाल में इस गांव का कोई विकास वगैरह हुआ है?
विकास तो अभी तक कुछ मालूम नहीं हुआ।
अच्छा, और अभी कभी आपकी उनसे मुलाकात वगैरह कुछ हुई थी?
नहीं नहीं।
कोई काम वगैरह लेकर आप उनके पास गए थे क्या?
नहीं नहीं।
नहीं गए थे। क्या नाम है आपका?
श्रीराम किसन शहारे.
शहारे जी, मोरगांव अर्जुनी विधानसभा में चुनाव हुए थे लगभग 2014 में, उस दौरान राजकुमार बडोले इनको आपने जीता कर लाया था, तो उसके बाद इस गांव का क्या विकास हुआ है?
विकास म्हणजे तो झालेला आहे आपला. कोणता काही ह्या नाल्या फाल्या ह्या काय रोड बीड डाम आपले सिमेंट रोड हे दिलं ना, दिला गेला आपला शाळेलाही वॉल कंपाऊंड गिंपाऊंड हे काम दिला.
हाँ हाँ, अच्छा अच्छा, दी हुई है। अच्छा, उनके आपकी मुलाकात कितने बार हो चुकी है 5 सालों में?
ते बस एवढंच माहिती.
तो वो कभी आपके गांव में कोई कार्यक्रम में बुलाए वगैरह तो आए थे या कैसा क्या है?
नाही, एक वेळ आला होता, मग नाही आला.
एक ही बार आए हुए थे, उसके बाद कभी वो नहीं आए थे। तो आपने जब उनको चुन के दिया था तो आपने क्या सोचकर उनको चुन के दिया हुआ था?
हां, नाही, विकास तर झाला ना.
विकास होगा कि नहीं होगा ऐसा कुछ? अच्छा, विकास के लिए आपने उनको चुन के दिया हुआ था। अच्छा अच्छा, तो ये थे धाबे टेकरी ग्राम के लोग जिनसे हमने आज चर्चा की है हमारे देश की राजनीति पर सबसे बड़ी चर्चा के प्रोग्राम में।
विकास झाला म्हणूनच चुनके दिए ना.
तो हमने जानने का प्रयास किया है कि राजकुमार बडोले जो इस क्षेत्र के विधायक हैं वो किस लेवल पर इस गांव का विकास कर चुके हैं। जैसा कि हमारे दर्शकों ने देखा है कि विकास के नाम पर इस गांव में काफ़ी कम विकास हुआ है और देखने में यह भी आया है कि इस गांव में लगभग वो एक ही दफ़ा आए हुए हैं। पिछले 5 सालों में उनका इस गांव में एक ही बार दौरा हुआ था, उसके बाद वो कभी इस गांव में नहीं आए थे। देश की राजनीति पर सबसे बड़ी चर्चा पर हम लोग पहुंचे हैं इस वक्त मोरगांव अर्जुनी विधानसभा क्षेत्र के इटखेड़ा ग्राम में, जहां हम लोगों से जानने का प्रयास करेंगे सामाजिक न्याय विभाग के जो रहे पूर्व जो मंत्री रह चुके हैं राजकुमार बडोले, वो इस क्षेत्र के विधायक के तौर पर चुने गए थे 2014 में। तो हम जनता के बीच में जाकर उनसे पूछेंगे कि उनके कामों से लोग खुश है कि नाखुश हैं। बताइए, क्या नाम है आपका?
प्रमोद।
प्रमोद जी, जैसा कि राजकुमार बडोले यह इस मोरगांव अर्जुनी विधानसभा क्षेत्र के विधायक हैं, तो आप उनके कामों से खुश हैं कि नाखुश हैं?
तो 10 साल से बडोले साहब ने यहाँ पे अभी अपनी राजनीति की शुरुआत की है। कभी अच्छे काम कर रहे हैं तो कभी ये हमारे लिए वो दुर्लभ हो जाते हैं। इसीलिए वो हम ऐसे नहीं कह सकते कि हमारे क्षेत्र का विकास अच्छी तरह से हुआ है कि नहीं हुआ है।
आपके गांव में कितनी दफ़ा वो लोग आ चुके हैं अभी तक के?
नहीं, आए तो बहुत बार आए, लेकिन अपने वो डेवलपमेंट के बारे में बताए तो बहुत पूरा कम दिखता है अपने को।
अच्छा, आपको लगता है कि आपके गांव में मनरेगा वगैरह की योजनाएं वगैरह जो है वो बराबर रही, या उनके माध्यम से कोई योजना या स्कूली बच्चों को कोई स्कॉलरशिप वगैरह मिली है?
कुछ नहीं मिला, स्कूल बच्चों को स्कॉलरशिप नहीं मिला। इस साल तो मनरेगा का काम मिला नहीं। सभी वो धूप के सीजन में पूरे लोग गांव में घर में सोए रहते थे।
क्या नाम है आपका?
दशरथ।
दशरथ जी, आपके जो क्षेत्र के विधायक हैं राजकुमार बडोले जी, इनके कामों से आप खुश हैं कि ना खुश हैं?
नहीं, बढ़िया, हम तो बडोले का आदमी है।
हाँ हाँ, बोलिए ना, कोई दिक्कत नहीं है भाई। अगर उन्होंने काम अच्छे किए हैं तो आप वो बता सकते हैं। आपको लगता है कि इटखेड़ा में क्या क्या काम किए हैं उन्होंने, बताइए आप।
बडोले साहब ने हाँ जे करावं ते केला ते।
हाँ, क्या क्या की है आपके विकासात्मक कार्य में बताइए ना। जैसे यहाँ शिक्षा की व्यवस्था उन्होंने की है, स्वास्थ्य व्यवस्था हो गई, सड़कें हो गई, पानी की व्यवस्था, क्या क्या किया है उन्होंने?
नाही तरी बरंच योजना राबवतात ना ते।
नहीं तो योजनाएं जो होती है विधायक निधि से अलग से योजना होती है और महाराष्ट्र राज्य की योजनाएं अलग होती है। तो उन्होंने अपने निधि से कौन कौन से काम आपके गांव में विकसित किए हैं?
आता कसा म्हणजे मी याला विचारा।
आप क्या नाम है आपका?
कुंडलिक लोणार है।
लोनारे जी, आप इटखेड़ा गांव के ही रहने वाले हैं?
हाँ, इटखेड़ा गाँव के रहने वाले हैं।
अच्छा, मंत्री रह चुके जो है, पूर्व विधायक रह चुके हैं राजकुमार बडोले जी, अभी वो आपके विधानसभा क्षेत्र के विधायक हैं, तो उनके कामों से आप खुश हैं कि नाखुश हैं?
ना खुश, कुछ नहीं किया उसने,
अच्छा, तो आपको यानी उनके नाखुशी का वजह वगैरह कोई, यानी जैसे कि उन्होंने विकासात्मक कार्य वगैरह कोई कुछ किए हैं?
नहीं किया, कुछ नहीं किया।
कुछ नहीं किया है लग रहा है। आपके गांव में क्या क्या विकासात्मक कार्य बडोले साहब की तरफ से किए गए, आप बताइए।
अरे कुछ नहीं किया ना उन्होंने, कुछ नहीं किया ना,
कुछ भी नहीं किया है। विकासात्मक कार्य में निष्क्रिय तौर पे है वो।
नहीं किया। हाँ नहीं है ना, कुछ भी नहीं किया है।
हम लोग अभी पहुंच रहे हैं भाई साहब, हम लोग बताइए आपका क्या नाम है?
नितिन कावड़े।
कावड़े जी, आपको क्या लगता है कि राजकुमार बडोले साहब ने आपके एरिया का विकास किया है या नहीं किया है?
10 साल से आमदार है वो, अभी तक एक सवेरे 10 बजे की बस नहीं आती इटखेड़े गांव में। इटखेड़ा गांव वैसे भी <clears throat> पीछे है और रात में आते दिन में चले जाते हैं, ऐसी बात है।
और जाने आने की परेशानी परेशानी रहती है।
रात में बस आती है और दिन में सवेरे चली जाती है, दिन भर बस नहीं है हमारे गांव में। वैसे भी विकास कुछ हुआ नहीं, स्कूल का विकास नहीं, कुछ नहीं।
वो टीचर आते हैं तो टीचर को 10-10 बजे आते हैं,
ये रोड ख़राब है इधर उधर के,
आपके स्कूल में जो टीचर आते हैं यहाँ 10 बजे आते हैं?
नहीं तो क्या,
अच्छा अच्छा, विकासात्मक कार्यों में आपको क्या लगता है कि ये गांव का विकास उनके माध्यम से हुआ या नहीं हुआ है?
कुछ नहीं हुआ है।
कुछ नहीं हुआ। वैसे भी अभी ये सरकार ने हमारा कर्ज भी सूट नहीं किया 16-17 का, और ये सरकार की वजह से हमारे तुरतोड़े के पैसे भी नहीं मिले।
अच्छा, जैसा कि आपने देखा कि मोरगांव अर्जुनी विधानसभा क्षेत्र का जो इटखेड़ा जो ग्राम है, इसमें राजकुमार बडोले जो विधायक है वो निष्क्रिय तौर पर यहाँ देखने को मिले हैं। गांव वालों की काफ़ी समस्या है, जैसे कि हमने जानने का प्रयास किया कि यहाँ के गांव वालों को क्या क्या समस्या है। शिक्षा संबंधित यहाँ बहुत सारी अव्यवस्थाएं हैं, स्वास्थ्य सेवा, बस की सेवा, यह बहुत सारी चीज़ें यहाँ नहीं है। और ऐसी परिस्थिति में जो इटखेड़ा के ग्राम के लोग हैं वो अपना जीवन यापन कर रहे हैं। क्या नाम है बाबा जी आपका?
श्रावण।
श्रावण जी, आप पुनर्वसित गांव में रहते हैं।
हाँ।
यहाँ शिक्षा और बिजली वगैरह बराबर रहती है?
हाँ, रहती है, कभी कभी जाती भी है।
अच्छा, और गांव का रोडों की हालत वगैरह और यहाँ के नालियाँ वगैरह बराबर है?
ये नाली तो दिखता है ना जी, कैसे है तो देखो ना नाली।
अच्छा, आपके गांव में जो रोजगार हमी के काम है वो बराबर चले इस वर्ष?
नाल्या नाल्या नहीं।
नहीं।
अच्छा, आपके यहाँ से विधायक जो है तो वो उनके कामों से आप खुश हैं कि ना खुश हैं?
ना खुश है।
अच्छा, उनका इस गांव में कितनी दफ़ा वो लोग आ चुके हैं, इस गांव को कितनी बार उन्होंने देखा है? कभी आए थे वो इस गांव में?
नहीं,
नहीं नहीं।
कभी नहीं आए हैं वो इस गांव में।
कभी नहीं, कभी नहीं।
क्या नाम है आपका?
प्रेमलाल।
प्रेमलाल जी। ऐसा है। आप कितने वर्षों से इस गांव में रह रहे हैं?
अभी अभी 70 में यहाँ पे बैठा, अभी 40 45 को 50 होगा।
50 साल हो गए हैं आपको। तो इस गांव में जैसा बिजली वगैरह जो रहती है या किसानी के लिए आपको पानी वगैरह की मुहैया सब बराबर व्यवस्था है?
अभी पानी धरन का पानी मिलता है बेटा का।
धरन का पानी मिलता है। और बिजली वगैरह किसानी के लिए?
नहीं नहीं जी, और अभी एक दो आदमी को है, नहीं तो बाकी ये धरन का पानी है अपने।
बिजली वगैरह कुछ नहीं है। अच्छा अच्छा, और आपके गांव में स्कूल वगैरह?
स्कूल वगैरह है, लेकिन अभी ऐसा तो प्राथमिक अपने स्कूल है।
अच्छा, तो टीचर वगैरह रहते हैं वहाँ?
हाँ सर। नहीं रहते सर यहाँ पे।
अच्छा, और यहाँ जो स्वास्थ्य सेवा है वो वगैरह कैसी है, यानी आपको यहाँ हॉस्पिटल वगैरह बराबर है?
नहीं जी, अभी महागांव में जो रहता है।
महागांव ही जाना पड़ता है आपको यहाँ से।
हाँ हो, महागांव 5 किलोमीटर अंतर में है।
अच्छा, ये गांव आपको लगता है कि विकास से काफ़ी दूर है?
विकास से दूर है सर।
अच्छा, तो जो यहाँ के विधायक है वो आपके गांव में कभी आते हैं या नहीं आते?
नहीं आते सर, बरोबर आते जी नहीं यहाँ पे।
अच्छा, वो अभी कल आए नहीं है।
आए नहीं।
अच्छा, उनके माध्यम से कोई इस गांव में योजना वगैरह,
न कुछ नहीं हुआ अभी, ज़्यादा हुआ च नहीं।
योजनाएं वगैरह कुछ भी नहीं है?
नहीं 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 नहीं
अच्छा, इस वर्ष आपके गांव में रोजगार हमी के काम बराबर चले?
नहीं, ये साल अभी उनाड़ी था तो रोजगार नहीं था।
अच्छा, जैसा कि इस गांव में भी काफ़ी समस्याओं का आलम बना हुआ है, हमने जैसी जनता के साथ चर्चा की है और चर्चा में यह सामने आया है कि जो इस विधानसभा क्षेत्र के विधायक है, मंत्री महोदय जो रह चुके हैं बडोले साहब, अभी वो विधायक है, वो इस गांव में कभी नहीं आए हैं, ऐसा गांव वालों का कहना है।
हाँ,
और लगभग इस गांव में शिक्षा की जो यंत्रणा है वो काफ़ी चरमराई हुई है, बिजली नहीं है गांव में, वाटर ड्रेनिंग के लिए जो नालियाँ बनी हुई है वो भी काफ़ी दिनों से ख़राब हो चुकी है और यह गांव पुनर्वसित होने के बावजूद इस गांव को अनदेखा किया गया है।
नालियाँ भी बरोबर नहीं सर।
मैं MNS news के लिए निशांत भाई, कैमरामैन नीलेश पसीने के साथ।
MNS news live की खबरें देखने के लिए आज ही प्ले स्टोर से MNS Hindi app download करें और हमारे channel को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।